Medical Facilities नोट किया है सबने Medical Facilities वेड़न पहले कभी टेक्स पड़ा है? बहुत ही पड़ा है और भी अच्छी News बता रही है कोई बात नहीं फिर भी आया समाल अब हम लोग Percursuits में देखो सबसे पहले आपने रेंड-free accommodation देखा clear है बात? ESOP देखा अब ही देखा ESOP मना करके दिखाता तू उसके बात कुछ Percursuits सिर्फ specified employees को मिलते हैं वो पाच होते हैं कौन-कौन से होते हैं Motor Car and Other Convents Facility दूसरा Gas Electricity Water Charges तीसरा Gardner Watchmen ठीक है? चौता Education Facility और पाच्वा Transfood यह सब आपन पढ़ चुके है आप आपन आगे बढ़ रहे है flexible value किती होगी वो निकाल रहे हैं पर Done? तो तुमको सीधे तुमारे book के दर्शन करा दो और इसमें शुरू में नोंने बुला कि जो जो आपको बता रहे है काफी जगों पर तो आपको जो भी medical facility मिल रहे है वो क्या है? exempt है सिर्फ एक जगे पर twist है और उसी पर focus करूँ और वहीं से exam से आता है सबसे पहले अगर आप को medical facility मिली है from the end of employer तो treatment in a hospital maintained by अगर आपका treatment कहां पर हो रहा है उस hospital में जो hospital किसका है? employer ठीक है जी? आप नौकरी करते हो? कहां पर करते हो? जी गंगाराम में आप नौकरी करते हों कहां पर करते हों जी? AIMS में करते हैं जी सब्सक्राइब करते हैं तो वहां के employees को अगर कोई भी दिक्कत हो जाए तो उनका कोई treatment वहां पर होता है तो क्या है? exempt ठीक है? तो अगर आपका treatment उसी hospital हो रहा है which is maintained by employer तो वह क्या होगा? आप देखो आपका इस hospital में treatment हुआ आपका total खर्चा आया तीन लाग रुपे पता नहीं कौन सी बीमारी होई थी? कितना खर्चा आया? तीन लाग रुपे तो यह आपको फाइदा हो गया आपको यहां पर एक भी पैसा देना नहीं पड़ा और यह आपकी salary में भी नहीं जोड़ेगा कि आपको इसके पर tax जेना पड़े पहली बात clear अगर आपका treatment हो रहा है government hospital में कौन से hospital में? बहुत अच्छे होते हैं तो तुम्हारा सरकारी hospital में इलाज हो रहा है तो वहां पे जो भी खर्चा है वो क्या है exempt Done? तो whatever the treatment has been given in government hospital is exempt अब तीसरी बात करते है अब तीसरा हुआ एक तो मैं राजदीव को पता नहीं क्यों बेचारे को परिशान कर रहा हूं पर क्या करें लेकिन क्या हुआ तो अगर यह कह रहा है देखो मैं जहां पर काम करता हूं मेरे employer का कोई hospital नहीं थीक है एक दूसरा मैं सरकारी hospital में जाऊंगा नहीं I am so ameer अद्मी थीक है तो यह सरकारी hospital में भी नहीं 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 मैं private में जाऊंगा फिर इसमें बोला कि मेरा exempt हो सकता है बोला कैसे बोला कि principal commissioner of income tax matter income tax का है न principal commissioner of income tax कुछ disease notify करें कि यह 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 और यह इन बीमारियों से अगर आप ग्रस्त है और इन hospitals में अगर आप इन बीमारियों का इलाज कराएंगे तो जो भी इलाज के खर्चा होगा वो क्या होगा पूरा तो देखो क्या लिखा हुए treatment of prescribed disease अब मैंब disease के नाम लेने लगूँ और आदो के तो pronunciation हला लगे पता नहीं कौन कौन से disease उने बोलिया और अपन science के student है भी नहीं कभी नहीं थी कभी इसलिए commerce में तो अपन को पढ़ने भी नहीं हो याद भी नहीं करने exam में भी देखा there is a certain prescribed disease तो treatment of prescribed disease in a hospital which is approved by principal commissioner और chief commissioner of income tax तो principal commissioner chief commissioner ने कुछ hospital nominate कर दिये बहिया rml hospital हो गया max hospital हो गया यह कुछ ऐसे hospital लोनने बोल दे कि यह approved hospital है इनमें अगर आप in disease का इलाज कराते हो जो भी खर्चा हुआ ने वो क्या हो जाएगा exempt तो भाया तीन exempt हो गए यह हटाओं पहले में तुम बोलोगे खुदी बोलो कौन कौन सा अगर आप कहाँ पे इलाज करा रहे हो उस hospital में जो किसने बनाया है आपको employer भगवान है जो इसने बनाया हमारा तो है नहीं तो हम कहाँ चले जाएं government hospital में वो क्या होगा treatment free हो जाए तीसरा यह थो यह तो हमें ऐसी बीमारी हो जो कि प्रिस्क्राइब ओ ठीक है कल ने को आपको बुखार पखेर होगा हो गया है पोलो यार इसका तो खर्चा हो जएगा तो क्या होना जाए चान सरो यह प्रिस्क्राइब डीजीज है अब तुम यह सोचो उस टाइम पे कि तुम को तुम टेक्स के स्टुटेंट हो तुम बीमार वक्ते पर भी पड़ो कि इसका क्या हो जाया कोई एक्जेम्ट हो जाया ऐसा सोचना चाहिए तुम ठीक है तुम यह सब्सक्राइब तुम्हारे पास समझ में एंगे खुद की तारीब खुद ही कर रहा है चला आगे बढ़ते हैं चौहता है अब क्या होता है तुम ने क्या करा अपना हेल्थ इंशॉरेंस कर वा लिए तुम ने बोला एंप्लोई री शकल मेरे को भरोस्ता है नहीं कि तुम में ध्यान रखेगा तुम टेकिं केर अफ मैसल्फ बोला ओके टेक क्या गुद नाइट ठीक है तो आप क्या करें खुद का ध्यान रखेगा तो आपने क्या कर आपना हेल्थ इंशॉरेंस कर वा लिए कि कल को कुछ हो गया ऐसे तो हम फिट है लेकिन क्या पता मतलब म करवाया तो उसने बुच्छा कि आपको क्या क्या कवरेज करना मैंने का सब कवर कर मेर को बुखार से लेकर कैंसर से लेकर कुछ भी हो जाए मैं हॉस्पिटल में जाओंगा और सीधे लेट जाओंगा एडमिट और उनसे बोलुगा जो खर्चा हुआ है एक ट्राइड दो बार जाके बॉडि बना लुगा मैं कोई खर्चा का पीमें दीक अंड़ा क्योंकि फिर मैं वहां पर बोलुगा कि मैं एपना इंशुरेंस करवा रखा ता उससे पैसे लो तो मैंने अपना हेल्थ इंशुरेंस लेलिए उसने बोला सारा खर्चा हमारा बस आपको घर से आपको राजाओ वाली बात है आपका 1 लाग रुपय प्रीमियम जाएगा साल का मैं थीक है बोला देख लो साल पर में बीमार नहीं पड़े तो मैंने चक्कु घूब दूगा एपना उसका लोड नहीं है तू ले 1 लाग रुपय प्रीमियम दे रहा हूं कि मैं अगर साल ब इंकर्ड दाट इस बीड़ बाई इंशुरेंस कम्पनी ठीक है मैंने एक लाग रुपय प्रीमियम बरा अब सची बात हो यह अगर अगर अब प्राक्टिकल बात करो आप 20,000 पच्छे जार या 30,000 भी प्रीमियम पे कर रहा हूं तो वह भीन अपने को चुपता है कि अगर स साल भर में अपने प्रीमियम पे करा अपन भीमार भगवान ना गरे हूं लेकिन अगर नहीं हुए तो वह तो खतम वह साल के बाद लैप्स हो जाता है वह रिफंट होड़ी ना होता है यह कहीं इंवेस्ट होड़ी ना हो रहे अब जिसे मेरी कार का इंशुरेंस मैंने करव अब सब्सक्राइब लाग तो वह एक साल तक है एक साल में कहीं पर घृड़ी बिढ गई मैं इंशुरेंस कंपनी वाले को बोलों और ठीक कराए नहीं बढ़ी तो दो लैप्स होता है इसी तरीके से हेल्थ इंशुरेंस होता है वो भी क्या होता है लैप्स होजाए आईब समझ तो employer क्या करता है कि मैंने अगर health insurance premium करवाया अपना employer बोलता है कि देखो this is my responsibility to take care of my employee तो बोला तू रखता है नहीं हमारा द्यान बोला में रखूंगा तो बोला ये देखो इन सब ने health insurance नहीं करवाया आप फिर मैं आया मैंने बोला क्यों ये सगे हैं मैं सौते लूग बोला नहीं मैंने का मैंने अपना health insurance खुद में पे करा रहा है वो बोला वह मैं आपको रिंबर्स कर दूँगा तो एक ही बात है या तो वो पे कर दे या फिर आप न कर रहा है तो आपको क्या करते देखो कैसी बा रहे हैं सब्सक्राइब कर दिया आपको फाइदा है आपका पचास हजार रुपर एंप्लॉयर पे कर रहे है और वो टेक्सिबल भी नहीं होगा वो क्या है या फिर हेल्थ इंशॉरेंस प्रीमियम रिंबस्ट भाए या आपने कर रहा है ता आपको उसने क्या कर दिया रिंब अब होगा तो एक्जेम्ट है इसके वपर कुछ नहीं करना कुछ नहीं करना तो सीखी सकते है अब आते हैं अपन यह मैंने पाच पॉइंट पड़ा दियो और पाच पॉइंट में एक्जेम था अब 6 पॉइंट जो है वो इंपॉर्टेंट है और यह आप ध्यान से सुनें एक्जाम पॉइंट पॉइंट और यह एक्जाम में कई बर हिट भी हो चुका है तो अब मैं आपको समझा रहो हूं आराम से सुनेंगे ठीक है कि रहनाम क्या था भूल गया मैं योगेश अब सुनो मेरी बार योगेश बीमार हो गया अब मुझे पता है वो था पर में दिम खुर्व को जो तो अब अब लो उस्पिट्ल की बड़े ड़ कि बुले यह कि अटानी का फुरानी है वारे मार तो समझे नहीं हूरह है हमारे बशी की निये इंऊंगे इपका फीशह भी आप नवारि चैन् committed qa देखने क्वाल ने बुहा हूं हु थर किसी की दोक्टर ने इसका medical treatment abroad में उसकता है, जो हो सकते हैं? कहा रिषमार? तो देन जिसका कैने हो को तरेटीमें इसका है और है इन्टेया के लिए कित ढ़ए हूतर है ऐसे बाहुत चारे treatment के बाहँ पुर। इसकी न थे जुब है जो पलेशा कि दो अधार दी जो पर नहीं होते हैं तो बोले कहां जा रहा है यू के बोला उतराखंट तो इंडिया में है बोला United Kingdom जाना पड़े है वहाँ पर इसका treatment है तो अब ही क्या ले रहा है He is taking the medical treatment abroad कहा ले रहा है यह इंपोर्टेंट है सबसे सब ध्यान से सुन लेना फे बाद में बोलना समझ में नहीं है Medical treatment कहां पर ले रहा है अब मैं इसको नहीं पहले यहां समझेंगा Medical treatment abroad अब इसको पर्मिशन मिल गई है कि सर आपको medical treatment abroad में ले सकते हो वह permission कौन देता है कौन है competent authorities सब बता रहा है अब जैसे इसको permission मिल गई यह घर पर आया खुश हो गया इसना में भाई को बुलाया राज़ीव राज़ीव जल दिया ठीक है दोनों साथ में बेढ़े के देखो बोला क्या हो बोला बहार जाने की permission मिल गई है मैं जा सकता हूँ और मैं तो हूँ बीमार हूँ तो अकेल जा हूँ गए च्जा पर मेरे साथ एक अटेनट भी जा सकता तो राज़ी बोला आ चली रहे है तो और दोस्तों को ले लेते हैं, चेतन को भी ले लेते हैं, कॉनिका को भी लेते हैं, भार घूम के आएंगे, वोला साल, इलाज के लिए जा रहे हैं, आयाशी के लिए नहीं जा रहे हैं, तो आप अगर medical treatment abroad करा रहे हैं, तो sir, we understand that you are a patient, you are not eligible to take care of yourself, somebody must be there to take care of yourself, but somebody in case of, that is only one one person, one attendant can be allowed, more than one attendant, लेके जाओ, हमको क्या दिक्कत है, पर खर्चा तुमारा है, जैसे आपन बोलते हैं, बच्छमन में दोस्ती पकी खर्चा अपना, तो चलना है चल, तो खर्चा तेरा अपना, तो medical treatment abroad, अब इसमें क्या हो रहा है, अब इसमें जब होता है, तो ये दो तीम तो medical treatment पे किता खर्चा आएगा, आज की एट पे पैसा तो ले चले, कल को reimburse भी उजाएगा तो, तो medical treatment पे खर्चा आएगा और सोच रहे है, आज तो पांड में पैसा देना पड़ेगा, ऐसा योगेश सोच रहे है, जिंद्की मित्ता कमाया है, राजदीव से पूछ रहा है राजदीव मतलब है वहाँ पर जाके लड़कीन शेडिन हे उसको दूसरा घरचा कि वहाँ पर रहेंगे का रोड पर तो रहेंगे नहीं मतलब यहां पर ठीक है stay expenses allowed here, तो यहां पर ठीक है कहीं पर भी रहो कल रात को किसी को पता है कल रात को तगडी बिजली-कड़की थी मैं जाहा रहे तो मातो गड़की थी पता नहीं मैं से सबसे पुछरा यह पता है इस अपनी सब जग़े पर कड़की हो है इना तो यहां पर तो मैं जब बिजली- पढ़ेंगे तो अपने खर्चे कौन कौन से सोच के चल वे एक तो medical treatment का खर्चा जिसके लिए जाई ही रहे दूसरा वहां पर stay है खर्चा ठीक है खाने पीने यह भूक ही रहे जब बोलो party बोलो samosa है यह कचोरी यह ही पूस्ता है यह या यार दू मतलब दूसरा कहा है stay expenses और तीसरा तीसरा इनको देखना है कि यहां से वहां जाएंगे तो transport travel expense या transport expense कि यहां से flight पकड़के दो लोग जाएंगे यह रहां से देखने को मिलेगी और फिर आएंगे तो यह भी तो खर्चा है तो यह सब कुछ सोचके बढ़े तो यह तीन खर्चे हैं क्या है तीन खर्चे अब Reserve Bank of India इंके लिए permission देता है कि sir hospital से report आईए कि आप सच में आपका जो इलाज है वो इंडिया में तो नहीं हो सकता you have to go to abroad we are allowing you कि आप जा सकते हो तो इसने बोला आप allow कर रहे हो मेरे को इससे मतलब नहीं है मेरे को इससे मतलब है आप मेरे को कितना amount allow कर रहे हो तो Reserve Bank of India ने आर बी आई Reserve Bank of India ने बोला कि medical treatment में मैं Indian currency में बोल रहा हूं क्योंकि अपन को इंडियन currency में पैसा आएगा तो आपको बोला कि आपको medical treatment में डेड़ लाक रुपे तक का खर्चा allowed करता है RBI यानि बड़ी बीमारी है बाइस यह medical treatment पर जाएगा यह नहीं है कि इसका burger खा लिया है कितना डेड़ लाग ठीक है RBI ने बोला कि stay expenses का आपका जो खर्चा आएगा वो 80,000 आएगा डन बस यह दो पर ही बोलता है RBI अब आपने actual खर्चा करा medical पर आपका खर्चा आया एक लाग सत्तर हजार उपे चलो ठीक है इंडियन करणसी में एक तो इतना मिल गया तो टेक्सेबल कितना हो जाएगा क्लियर है बात और यहां पर stay expenses में यह लोग राजाओ की तरह रहे इस पर खर्चा कर दी है इन्होंने डेड़ लाग मिला कि तदा 80,000 तो 70,000 क्या हो गया रहा है कि जितना खर्चा यो उसे कम खर्चा करो तो पूरा exempt हो गया ठीक है पर यहां पर एक औरouve when तो बार बहर बार Reserv Bank of iPad k और ने जाकर नीचे योगश बेठ़ जाता है अब ये ब्हुला है वहां पर क्या हंग हां में जाता गयों किनी सा पता है। थो भिग कराने अब ये के है challenges । बोला कैसे बता, बोला आपकी गरीब की डेफिनिशन क्या है, हमने बोला कि अगर आपकी जो ग्रॉस टोटल इंकम है, वो अप्टू रुपीस टू लाक है, कितनी, दो लाक रुपे तक है, तो हम मानेगे कि यू आर गरीब, तो हम आपको जो आपका ट्रांस्पोर अलाउंस ह होगा आपको पूरा का पूरा दे देंगे, यहां से यू के जाने का और यू के से इंडिया ने का, हम दे देंगे, लेकिन अगर आपकी इंकम दो लाक रुपे से जाध है, तो अगर आपका मानेग ट्रांस्पोर अलाउंस पर खर्चा हुआ है, एक लाक रुपे का तो यह आपको भीर करना पड़ेगा, इस एंटाइली टेक्सिवल, आ रही है बात समझ के नहीं आ रही है, तो इसने बोला कि मेरी इंकम, मेरी इंकम मात्र 1.5 लाक रुपे है, आय हम अतय गरीब, हमें पता था तू ऐसा आएगा, तो हमने का सुन, यह ते तरी 1.5 लाक रुपे है हम पहले यह टेट लाग लेंगे, और इसके अलावा अगर जो तिरे को अमटीकल ट्रीटमेंट और इस टे ह्समेंसे में से कोई अमू टेक्सिबल वैल्यू निकला है तो वह भी जोड़ेंगे, बोलो वी, बोलो कितना निकला है, बोलो यह 20,000 रुपे निकला है और इदर 70,000 बोला यह भी जोड़ेंगे हम इसमे प्लास 20,000 प्लास 70,000 आप टोटल किता हो गया 240,000 2,000,000 से जादा हो गया आपको traveling allowance मिलेगा fully taxable होगा क्या होगा अगर 2,000,000 से कम होता है तो पूरा का पूरा exempt हो जाता है तो अगर आपकी income 2,000,000 तक है including medical expense और stay expense का actual value जोड़ते होए यह वाला value taxable value जोड़ते होए 2,000,000 से जादा है तो तो आपकी traveling expense क्या होगी fully taxable 2,000,000 तक है तो क्या हो जागी exempt हो जागी बात समझ में आरही है पक्का मेडम खुशी मेडम खुशी हो खुशी मिली कुछ बस बच्चा खुश टीचर खुश यह बात समझ में नहीं आई तुम को तुम मैं क्या करूँ question कर आऊंगा illustration number 13 screen पर देख रहे हैं सब लोग देख ता है किसको समझ में आया असी बन नाके नहीं आई बारिष में कहा नहीं आया सावन का महीना चल रहा है रोज नाना चीह तुमको पता है यह बात नहीं पता है Himalaya Limited खुषी नंगे आई है उन्हाइच की बेनान है लोग, खाली लड़के है तो रहना है रहना है Himalaya Limited reimburse the following expenditure on medical treatment of son of employee करन Himalaya Limited reimburse the following amount on medical treatment of son of employee अब एक एम्प्लॉई है करन, इसका भाई भी एक अर्जुन उसकी बाद में करेंगे, जो करन है उसके बेटे का इलाज है, the treatment was done it, पता न कहां पर है, दूर है उतराखंदी अपना, दिल्ली वैलो का जब बारिश होती है, मन होता है उतराखंद चले जाए, मेरे को कभी मौसल आपने वाई को बोता हूं, चले पहड़ो पे, बोगों जो कैसा आदम है, बाद बाद पे पहड़ो पे चलागा गा इधर चलो, कभी उधर चलो, मैं जिन्दी की उधर है, कोई है तर उतराखंद से, मतलब जिसकी बेजदी कर रहा था मैं, वही निकला, तू सहीर में तो ट्रेवलिग एक्समेंस कितना हुआ, एक लाख, भाई ये ट्रेवलिग एक्समेंस, एक लाख, पंदरह अजार सबसे आखरी में डेसाइड होगा, क्योंकि वेदर इस फुली टेशिबल और एट, एक्सम्ट, ठेक है, ये सिरी मैडम से बात भी बात ने कर रहा, इस्टे और किसी के ऐस आइफोन अभी नहीं है अरे भाईसर जो लोग और लेकिन मैं बताता हूं तुम लोगों ने हरकत करी होगे, जिनके ऐस आइफोन है वो सिरी के साथ खेलते हैं, है ना, तो सिरी के साथ, सिरी प्ले ए सौंग फो मी, सिरी, I love you, सिरी, मैं पता नहीं मैं इसको क कौन साथ है यार अने पास, अरे बहुत सुनाती है वो अरत यार, एलेक्सा, और एलेक्सा बहुत सुनाती है यार, एलेक्सा बहुत सुनाती है यार, एलेक्सा अरेक्सा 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 अर तोटल एक्समेस किता हुआ एक लाग पंद्रह जार इत लेटर स्टेज ठीक है कि तुम गरीब हो या नहीं दूसरा इस्टे तुमने किता खर्चा कर दिया तुमसे जिता दिया जाते उससे जादा रहने के आदत पड़ गई तुमको ने 45,000 मिला 70,000 किता खर्चा कर दिया किता खर्चा कर दिया कि पच्चेस हजार यह वह स्कूल में गुड मॉनिंग मैडम पच्चेस हजार मेडिकल एक्समेस पर्मिट by RBI 50,000 तुमने कितना कर्चा कर दिया 20,000 दन ये expense तुमसे गलती हो गई अब ये तुम्हारे उस total gross total income में जोड़ा जाएगा अब बोला गया calculate the perquisites in the hands of current if the annual income from salary after the standard reduction was rupees 1,55,000 कितनी income है उसकी ठीक है सथ अब हम यहाँ पर दिखेंगे करन की annual income from salary है कितनी है बोलो 1,55,000 प्लस इसमें क्या जोड़ा अपन ने stay expenses अरे बोलो plus medical expenses बोलो दोनों का total बोलो अभी इसमें plus कर रहा हूं में traveling expenses इसको जोड़ने से पहले total कितना आ रहे है दो लाग से सादा रहे है क्या नहीं तो यह traveling expense पूरा क्या होगा clear है बात अभी इसमें दूसरा question भी बोल रहे है कि अगर उसकी income 1,56,000 होती तो जान मुझे मतला हम बेफूफ है जैसे हमको समझ भी नहीं आएगा कहरा अगर उसकी income 1,56,000 होती तो करके दिखाएंगे आपने order दिया है आदेश का बलन करेंगे अगर उसकी income 1,56,000 होती तो हम इसमें जोडते है 25,000 20,000 तो यह total किता होगा है 2,1,000 तो traffic expense 1,15,000 पूरा का पूरा taxable तो total value किती है आगई 3,16,000 Are you getting this यह first है यह second है हो गया